2021 वो साल था जिस साल Ford motors India से चले चुके थे और अभी तक उन्होंने India में कमबैक नहीं किया। लेकिन फिर भी वो इंडियन टेलीविजन पे अपने एड्स रन करवाते हैं और इन एड्स को रन करवाने के लिए वो लाखों और करोड़ों पैसे खर्चते हैं। लेकिन क्यों? और जल्द ही fortuner की डिमांड भी काफ़ी हद तक कम होने वाली है क्योंकि Ford motors India में कमबैक करने वाली है। हाँ, मैं यहाँ पर कोई मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको फुल प्रूफ बताऊंगा, लेकिन उसके लिए आपको वीडियो को एंड तक जरूर से देखना होगा। अगर आप वीडियो को एंड तक नहीं देखोगे तो आपको कुछ समझ नहीं आएगा, क्योंकि इस वीडियो में काफी ज्यादा अप एंड डाउन है और फिर आप खाली जज करोगे कि आप गलत बोल रहे हो। लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक और बेल नोटिफिकेशन ऑन करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि सबसे पहले इन वीडियोस की अपडेट आप तक पहुंचे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। लेकिन पहले हम ये समझते हैं कि फोर्ड India से क्यों चली चुकी थी। देखिए, पहले हम इस बात पे बात करते हैं कि जब फोर्ड मस्टैंग India में थी तब तो इसे कोई भाव नहीं दे रहा था और इसके खाली 140 यूनिट्स बेचे गए थे। लेकिन जब Ford motors India से चले चुकी चली गई तब फोर्ड मस्टैंग की इतनी ज़्यादा हाइप बढ़ गई और हर यूट्यूबर्स इसके लिए 80 से 90 लाख देने के लिए तैयार है। और जब ये नहीं मिल रही थी तब इसे लोग 60 से 70 लाख में भी नहीं खरीद रहे थे। अब इसे आप मोनोपोली कह सकते हो या सेकंड कार कुछ भी कह सकते हो, लेकिन उससे पहले हम पहले अपने टॉपिक पे आ जाते हैं जो कि है Ford motors. फोर्ड एवरेस्ट के एक नई जनरेशन लॉन्च हो चुकी है जो कि फॉरेन मार्केट्स में आपको देखने को मिल जाएगी, जिसकी वीडियो भी आपको यूट्यूब में मिलेगी जो कि मैं आपको दिखा रहा हूं। लेकिन India में इसे काफी हद तक मिस किया जा रहा है, क्योंकि इसे इसलिए मिस किया जा रहा है क्योंकि ये जिस प्राइस रेंज में आती है उससे थोड़ा दुगनी में fortuner आती है। लेकिन fortuner में आपको क्या ही फीचर्स मिलेंगे, फीचर्स के नाम पे वो डब्बा है, ना ही सनरूफ मिलता है, हैवी स्टीयरिंग मिलता है, इंटीरियर वही 10 साल पुराना मिलता है। इसलिए अब इंडियंस इसे काफी ज्यादा मिस कर रहे हैं और endeavour और Ford motors को India लाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे सवाल ये रहता है कि Ford motors India में क्यों चले गए जब उनकी इतनी ज्यादा सेल्स थी। फोर्ड इको स्पोर्ट भी अच्छी चलती थी, फोर्ड फीगो, fordendevour, ये सब गाड़ियां इनकी अच्छी चलती थी, लेकिन फिर Ford motors India से क्यों चले गए? देखिए, जब Ford motors अपनी सब फोर मीटर कार्स बना रहे थे वो टैक्सेस काफी ज्यादा कम दे रहे थे और उन टैक्सेस को कम देके वो इंग्लैंड और यूके में अपनी कार्स को एक्सपोर्ट कर रहे थे। मतलब इसका मतलब यह होता है कि वो India में गाली दे रहे थे और Ford motors में अपनी थाली से खा रहे थे, मतलब दोनों ही Ford motors कर रहे थे। लेकिन जब 2019 में इन्होंने महिंद्रा मोटर्स के साथ एक इनिशिएटिव लिया कि हम एक वेंचर बनाएंगे, मतलब हम एक ऑटोमोटिव इंडस्ट्री बनाएंगे जिसमें हम दोनों मिलके काम करेंगे, लेकिन महिंद्रा ने इस बात पे एग्रीमेंट नहीं किया और इन्हें डिसकंटिन्यू कर दिया और इन्हें बाहर फेंक दिया और 2021 में India से ये चले चुके थे। लेकिन अब मॉडर्न रिपोर्ट्स के अनुसार 2023 में आपको Ford motors India में मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पर एक शर्त यह है कि फोर्ड खाली अपनी ईवीज India में बेच सकता है, वो कोई petrol and diesel car India में नहीं बेच सकता। मैं आपको फिर बता रहा हूं कि Ford motors India में तो आएगा, लेकिन Ford motors खाली अपनी ईवी कार्स को यहाँ पर बेच सकता है, वो अपने पेट्रोल एंड डीजल कार्स को नहीं बेच सकता। फोर्ड की एक नई ईवी कार आ चुकी है जो कि Ford E Q S electric SUV है, जिसका India में भी तो जल्द ही लॉन्च होने वाला है 2024 या 2025 तक। और ये बात थी, उन्होंने एक प्रोडक्शन के लिए काम किया था जिसका नाम था प्रोडक्शन लिंक्ड इनिशिएटिव स्कीम। उसी के तहत फोर्ड ने एक्सप्लोरर को किया था, जिसमें वो खाली इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को India में बेच सकती है, वो अपनी पेट्रोल एंड डीजल कार्स को किसी भी हद तक India में नहीं बेच सकती है और वो इंपोर्ट भी नहीं करा सकते कोई पार्ट भी। अगर उन्हें इंपोर्ट कराना है तो वो खाली अपनी इलेक्ट्रिक कार्स को करवा सकते हैं। अब आपको ये न्यूज़ कैसी लगी कि आपको इलेक्ट्रिक कार अच्छी लग सकती है? हालांकि endeavour भी अगर इलेक्ट्रिक कार में आ जाएगी तो उतनी हाइप तो नहीं बढ़ेगी, fortuner से टक्कर तो नहीं दे पाएगी, लेकिन फिर भी हालांकि अच्छी खासी यूनिट्स तो बिक जाएंगे। थोड़े fortuner की सेल्स तो थोड़ी कम हो जाएंगी, उसके लिए fortuner तो कुछ सनरूफ फनरूफ कुछ इंटीरियर में तो कुछ कुछ तो देगी यार जब endeavour को देखते आएगी, वरना रेंज रोवर के प्राइस में तो वो चली जाती है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक और बेल नोटिफिकेशन ऑन करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसी updated and informative automotive news देखने को मिले।